नमस्कार, आप सभी जुड़ चुके हैं eBSc से। तो पिछले लेक्चर में एक्सरसाइज सेकंड ई के नौ परसेंट तक कर लिए, आठ परसेंट तक कर लिए थे। आज नौ परसेंट से लेकर पंद्रह परसेंट करने का प्रयास करेंगे। तो प्रश्न नंबर नौ से शुरू करते हैं और प्रश्न नंबर नौ हमारे पास है two bracket z plus p x plus four z plus p x plus y cube बराबर वाई इंटू पी स्क्वायर। तो इस सभी को क्या ले जाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड में ले जाएंगे क्योंकि चार पेट विधि यही कहती है। तो f बराबर two z plus two p x plus two y cube minus का वाई पी स्क्वायर बराबर जीरो। तो ये होगी समीकरण नंबर एक। अब इस f का फंक्शन दे रखा है उसका p के सापेक्ष आंशिक अवकल निकालेंगे, q के सापेक्ष आंशिक अवकल निकालेंगे, x के सापेक्ष, y के सापेक्ष, z के सापेक्ष, इन पांचों के सापेक्ष आंशिक अवकल निकालेंगे। P के सापेक्ष निकाला तो आया two x minus two y p, q के सापेक्ष निकाला टू वाई, और फिर del f upon del p में p की गुणा करेंगे और del f upon del q में q की गुणा करके जोड़ देंगे तो आएगा p bracket two x minus two y p plus q into two y, क्योंकि ये हमारे आगे काम आने वाला है इसलिए हमने पहले ही निकाल के रख लिया। अब x के सापेक्ष निकालेंगे तो आएगा टू पी, वाई के सापेक्ष निकाला टू क्यू, जेड के सापेक्ष निकाला टू। अब डी एक्स बटा del f upon del p रखेंगे तो आएगा two bracket x minus y p और डी वाई बटा del f upon del y रखेंगे, डेल क्यू रखेंगे तो आएगा टू क्यू, फिर डी जेड बटा ये पूरा मान डी जेड के नीचे रखेंगे तो p bracket two x minus two y p plus two q y बराबर माइनस का डी पी, माइनस फॉर्मूले में है, और टू बटा में रख दिया टू पी प्लस का टू पी माइनस का डी क्यू बटा में two q plus two q, ये फॉर्मूले में जो दे रखा है उन सबको कैलकुलेट करके उसके बाद में लिखा है। अब देखिए चौथे और पांचवें पद को सॉल्व करेंगे तो डी पी बटा फोर पी बराबर डी क्यू बटा फोर क्यू, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, फोर से फोर कैंसिल हो गया, तो आया लॉग पी बराबर लॉग क्यू। अब दोनों का कर दिया समाकलन, तो log p plus log q बराबर लॉग ए, तो लॉग पी बराबर लॉग क्यू ए पी बराबर ए क्यू, तो पी का मान है ए इंटू क्यू। अब इस पी के मान को समीकरण नंबर एक में रख देंगे, जहाँ जहाँ पी है वहाँ वहाँ पी के मान को रखेंगे तो two z plus two a q x plus two y q minus y a square q square बराबर जीरो। तो two z plus two q bracket a x plus y minus का y a square q square बराबर जीरो। इससे हमारे पास क्यू का मान आ जाएगा। तो हमारे पास क्यू का मान क्या आ रहा है, द्विघात समीकरण बन रही है, वो समीकरण क्या है, y a square upon two q square minus का a x plus y into q minus का जेड इक्वल टू जीरो। तो ये क्यू क्यू स्क्वायर क्यू और इसका मतलब है कि द्विघात समीकरण बन रही है क्यू में, तो क्यू का मान आएगा हमारे पास माइनस का बी, यानी माइनस का बी, तो a x plus y plus minus root b square इसका स्क्वायर प्लस फोर ए, ये पूरा ए है और into b, four a c, four a c minus का फोर ए सी था, माइनस माइनस हो गया plus four four y a square upon two into z upon two a, two a का मान कितना वाई स्क्वायर अपॉन टू लिख दिया। अब सॉल्व करेंगे तो y का मान आएगा। तो q बराबर a x plus y plus minus और bracket a x plus y का whole square plus two a square y z का अंडर रूट के अंदर है ये अपॉन ए स्क्वायर वाई। ये इसे मान लें समीकरण नंबर दो, ये क्यू का मान है और इस क्यू के मान को वापस पी बराबर पी का मान निकालेंगे तो पी की समीकरण थी पी बराबर ए क्यू, तो इसमें क्यू का मान रखेंगे तो पी का मान आ जाएगा। तो पी बराबर हो गया a x plus minus bracket plus minus under root a x plus y का whole square plus two a square y z upon a y. ये हो गया समीकरण नंबर तीन। पी और क्यू के मान आ गए। अब इसको इस समीकरण में रखेंगे डी जेड बराबर p d x plus q d y, तो समाकलन डी जेड फिर समाकलन कर देंगे तो समाकलन डी जेड बराबर समाकलन a x plus y plus minus a x plus y का whole square plus two a square y z under root के अंदर अपॉन ए स्क्वायर वाई और ब्रैकेट में a d x plus d y, इस प्रकार से बनेगा। तो समाकलन करेंगे तो z बराबर a x upon y square minus का a square upon four y cube plus b upon y. तो ये आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर नौ का। अब प्रश्न नंबर दस है, z square bracket p square z square plus q square बराबर एक। ए इसको लेफ्ट हैंड साइड में ले जाएंगे तो माइनस का एक, इन सभी को कर दिया एफ के बराबर और बराबर लगा दिया जीरो। ये होगी समीकरण नंबर एक। एफ का पी के सापेक्ष आंशिक अवकल निकालेंगे, टू पी जेड की पावर फोर, क्यू के सापेक्ष टू क्यू जेड स्क्वायर और इसमें पी की गुणा करेंगे, इसमें क्यू की गुणा करके दोनों को जोड़ देंगे तो आएगा टू पी स्क्वायर जेड की power four plus two q square z square. फिर इस पी का करेंगे एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकल जीरो, वाई के सापेक्ष आंशिक अवकल जीरो, जेड के सापेक्ष आंशिक अवकल किया तो हमारे पास आया four p square z cube plus two q square z. उसके बाद में हम जो निकाले थे डी एक्स बराबर डी वाई बराबर डी जेड बराबर माइनस का डी पी बराबर माइनस का डी क्यू, उसमें से सिर्फ चौथा और पांचवा पद को ही लेना है, उसे सॉल्व करेंगे तो माइनस का डी पी बटा four p cube z cube plus two p q square z बराबर माइनस का डी क्यू बटा four p square q z cube plus two q cube z. तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, इन दोनों को बराबर करेंगे यानी डी पी और डी क्यू को बराबर करेंगे तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया। अब इन दोनों में कॉमन लेंगे टू पी जेड और इसमें कॉमन लेंगे टू क्यू जेड, तो इसके अंदर बचेगा two p square z square plus q square, इसके अंदर two p square z square plus q square. तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, टू जेड और टू जेड कैंसिल हो गया और ये ब्रैकेट वाला पूरा कैंसिल हो गया। तो इस तरफ बचा डी पी अपॉन पी, इस तरफ बचा डी क्यू अपॉन क्यू। तो डी पी अपॉन पी बराबर डी क्यू अपॉन क्यू, दोनों का कर दिया समाकलन, तो लॉग पी बराबर log q plus log a, तो पी बराबर ए क्यू आ गया। अब इस पी का मान रखेंगे समीकरण नंबर एक में तो हमारे पास क्यू का मान आ जाएगा।
तो A square Q square Z की power four plus Q square Z square minus one equal to zero. तो क्यू का मान हमारे पास आया एक बटा Z A square Z square plus one के whole power one by two, ये होगी समीकरण नंबर दो। अब इस क्यू को वापस उसमें रखेंगे, पी बराबर ए क्यू था तो पी का मान निकालने के लिए ए गुणा क्यू करना है, तो इस क्यू को लिखेंगे वहाँ पर, तो ऊपर आ जाएगा ए और क्यू आ जाएगा। तो पी बराबर ए बटा Z A square plus A square Z square plus one की होल पावर वन बाई टू, ये होगी समीकरण नंबर तीन। पी का मान, ये क्यू का मान। अब डी जेड बराबर P D X plus Q D Y, P का मान रखेंगे यहाँ पे और क्यू का मान रख के इसका समाकलन कर देंगे। तो समाकलन करने पर हमारे पास आंसर आएगा A square Z square plus one का होल क्यूब बराबर नाइन ए की power four bracket A X plus Y plus B का होल स्क्वायर। ये आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर टेंथ का। अब आगे question number eleventh, twelfth, thirteen, fourteen, fifteen, पांच प्रश्न और करने हैं। तो प्रश्न नंबर ग्यारह, जेड स्क्वायर बराबर पी क्यू एक्स वाई, इन सभी को लेफ्ट में ले जाएंगे। Z square minus P Q X Y बराबर जीरो, ये होगी समीकरण नंबर एक। इसका पी के सापेक्ष आंशिक अवकल निकाला, क्यू के सापेक्ष, और इसमें पी की गुणा इसमें क्यू की गुणा करके जोड़ देंगे। उसके बाद एक्स के सापेक्ष, वाई के सापेक्ष, जेड के सापेक्ष निकालेंगे। उसके बाद रखेंगे यहाँ पे डी एक्स बटा डी एक्स बटा क्यू एक्स वाई बराबर डी वाई बटा पी एक्स वाई बराबर डी जेड बटा two P Q X Y बराबर डी पी बटा माइनस का पी क्यू वाई प्लस का टू पी जेड बराबर माइनस का डी क्यू बराबर बटा माइनस का P Q X plus two Q Z. अब इसमें क्या किया इसने कि डी पी और डी क्यू के आगे माइनस था तो इन सभी को माइनस से गुणा करवा दी, तो इसमें यहाँ पे माइनस क्यू एक्स वाई था वो प्लस का हो गया, इसमें यहाँ पे माइनस का पी एक्स वाई था वो प्लस हो गया, इसमें यहाँ पे माइनस का था वो प्लस हो गया, और इसमें यहाँ पे माइनस डी पी था वो प्लस हो गया, माइनस डी क्यू था वो भी प्लस में हो गया। ठीक है, अब आगे क्या करना है कि डी पी में क्यू की गुणा करनी है और माइनस पी डी क्यू करना है। Q into D P minus P into D Q बराबर करना है एक्स डी वाई माइनस का वाई डी एक्स। इन दोनों को बराबर करोगे तो पी का और क्यू का मान आएगा। तो हम कर रहे हैं क्यू में डी पी में क्यू की गुणा कर रहे हैं, उसके बाद डी क्यू में पी की गुणा करके माइनस कर रहे हैं एक तरफ, तो दूसरी तरफ कर रहे हैं डी वाई में एक्स की गुणा और डी एक्स में वाई की गुणा, उसके बाद दोनों को कर रहे हैं माइनस, इसको माइनस कर रहे हैं और इसको भी माइनस कर रहे हैं, दोनों को कर दिया बराबर।
बराबर कर दिया तो इस इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड के नीचे क्या वैल्यू आ रही है, माइनस का P Q square Y plus का two P Z minus bracket minus का P square Q X plus two P Q X, और राइट हैंड साइड में P X square Y minus का क्यू एक्स वाई स्क्वायर आ गया। अब इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास देखिए सीधा समाकलन कर दिया इन दोनों तरफ, दोनों तरफ कर दिया समाकलन, तो हमारे पास है p बटा क्यू बराबर ए वाई बटा एक्स, जिससे कि p का मान आ गया p बराबर ए वाई बटा एक्स गुणा q। अब इस p के मान को समीकरण नंबर एक में रख के q का मान निकालेंगे तो q हमारे पास आया z रूट z बटा रूट ए वाई, ये हो गया समीकरण नंबर दो। ये q का मान आ गया और q के मान को वापस p वाले मान में समीकरण में रखेंगे तो p क्या आया था शुरुआत में, a ए वाई क्यू बटा एक्स था, तो उसमें ए वाई क्यू था ना, उसकी जगह क्यू की वैल्यू रखेंगे और बटा में एक्स रख के उसे सॉल्व करेंगे तो पी का मान आएगा पी बराबर z root A upon X, ये होगी समीकरण नंबर तीन। अब डी जेड बराबर P D X plus Q D Y, इसमें पी और क्यू का मान रख के इससे समाकलन कर देंगे तो हमारा आंसर आएगा लास्ट में देखिए जेड बराबर बी एक्स की पावर ए वाई की पावर वन अपॉन ए, ये आंसर आएगा। बारह परसेंट हमारे पास है क्यू बराबर three P square, three P square को लेफ्ट हैंड में लेके तो माइनस का थ्री पी स्क्वायर बराबर जीरो, एफ बराबर हो गया समीकरण नंबर एक आ गया। एफ का पी के सापेक्ष आंशिक अवकल किया क्यू के सापेक्ष, और पी में del F upon del P में पी की गुणा की और del F upon del Q में क्यू की गुणा करके जोड़ दिया। उसके बाद एक्स के सापेक्ष आंशिक अवकल किया, वाई के सापेक्ष आंशिक अवकल किया और जेड के सापेक्ष आंशिक अवकल किया। तो हम इस बार सभी नहीं लिख रहे हैं, जैसे डी एक्स बराबर डी वाई बराबर डी जेड बराबर माइनस डी क्यू बराबर माइनस डी पी, तो हम लास्ट वाले दो ही ले रहे हैं, चौथा और पांचवा पद, तो डी पी बटा में जीरो हो जाएगा और बराबर डी क्यू बटा में जीरो आएगा। तो इन दोनों का बराबर रख के समाकलन करेंगे तो हमारे पास आएगा पी बराबर क्यू, अब पी बराबर हमारे पास आ रहा है क्यू, यानी पी के जगह अपन क्यू रखेंगे। अब देखिए पी का मान आ रहा है क्यू, तो ये पी का मान है समीकरण नंबर एक में रखेंगे, तो यहाँ रखेंगे तो Q minus three Q square, यानी इससे क्यू का मान आएगा थ्री ए स्क्वायर। अब देखिए पी और क्यू दोनों बराबर हो गए, तो जब दोनों बराबर आते हैं तो दोनों को अलग अलग अक्षर के बराबर रख देते हैं, तो पी बराबर हो गया एक और क्यू बराबर हो गया बी। अब इस पी बराबर ए को समीकरण नंबर एक में रखेंगे तो क्यू का मान आएगा थ्री ए स्क्वायर, यानी क्यू के दो मान हो गए, एक तो अक्षर बी था और एक था थ्री ए स्क्वायर था। अब डी जेड बराबर P D X plus Q D Y, समीकरण में पी और क्यू का मान रख देंगे तो पी का मान कितना आएगा, ए क्योंकि अचर दे रखा है और क्यू का मान है बी। सबसे पहले ए और बी रखेंगे, उसके बाद बी का और क्यू का ओरिजिनल मान थ्री ए स्क्वायर रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए डी जेड बराबर A D X plus B D Y, समाकलन कर देंगे A X plus B Y plus C. अब यहाँ पे बी का ओरिजिनल मान है थ्री ए स्क्वायर, वो रख देंगे तो जेड बराबर A X plus three A square Y plus C. ये आंसर आएगा क्वेश्चन नंबर बारहवें का। अब क्वेश्चन नंबर तेरहवा हमारे पास है वाई जेड पी स्क्वायर बराबर Q, Y Z P square बराबर क्यू, क्यू को लेफ्ट में लाएंगे माइनस का क्यू हो जाएगा, तो एफ बराबर Y Z P square minus Q बराबर जीरो, ये होगी समीकरण नंबर एक। एफ का पी के सापेक्ष आंशिक अवकल, क्यू के सापेक्ष आंशिक अवकल करेंगे, एक्स के सापेक्ष, वाई के सापेक्ष, जेड के सापेक्ष, वो छः मान पूरे निकाल लेंगे। लेकिन वो छः मान निकालने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो समीकरण दे रखी है ऊपर, इसमें लेफ्ट साइड में और राइट साइड में दोनों तरफ जेड की गुणा करवाएंगे। तो दोनों तरफ जेड की गुणा करवा दी, फिर मानेंगे एक बटा दो स्मॉल जेड स्क्वायर बराबर कैपिटल जेड। ये पीछे भी क्वेश्चन में किया करवाया था पीछे वाले एक्सरसाइजों में। तो अब मानेंगे एक बटा दो स्मॉल जेड स्क्वायर बराबर कैपिटल जेड, तो हमारे पास क्या होगा, इसमें से पी और जेड को लेंगे, यानी पी और जेड को, तो जेड को जेड एज इट इज पड़ा, पी को क्या लिखते थे शुरुआत में, del Z upon del X, del Z upon del X लिखते थे। अब इस पूरे को क्या कैपिटल पी मान लेंगे, और क्यू जेड को क्या, क्यू को क्या मानते थे, del Z upon del Y, और जेड का जेड एज इट इज, इस पूरे को मान लिया कैपिटल क्यू। तो इन सभी दोनों मानों से इस समीकरण में ऊपर जो माना था उसमें मान रखेंगे तो हमारे पास आएगा वाई पी स्क्वायर बराबर कैपिटल क्यू, कैपिटल क्यू आ गया। अब इसे स्मॉल पी कैपिटल क्यू आ गया। अब स्मॉल पी स्क्वायर है तो पी स्क्वायर की वैल्यू निकालेंगे, पी स्क्वायर बराबर क्यू बटा वाई, वाई को अपॉन में भेज देंगे तो क्यू बटा वाई। अब पी स्क्वायर बराबर क्यू बटा वाई आ गया, हमें मानना पड़ेगा अब क्यू बटा वाई को भी ए स्क्वायर, ए स्क्वायर इसमें मानेंगे। ए स्क्वायर पी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर मान लिया तो पी का मान आएगा ए और उससे क्यू का मान आएगा ए स्क्वायर वाई। अब डी जेड बराबर A D X plus D Z बराबर P D X plus Q D Y था, उसमें पी का मान ए और क्यू का मान ए स्क्वायर वाई रख के सॉल्व करेंगे। तो डी जेड बराबर A D X plus A square Y into D Y और दोनों तरफ कर दिया समाकलन, डी एक्स का आ गया जेड, डी जेड का आ गया जेड बराबर A X plus A square Y D Y का Y square upon two plus one by two B constant है। अब जेड का मान जो क्या माना था यहाँ पे कैपिटल जेड बराबर एक बटा दो जेड स्क्वायर, यानी जेड स्क्वायर बटा दो, वो वापस रख देंगे जेड स्क्वायर बटा दो बराबर ए एक्स प्लस एक बटा दो A square Y square plus एक बटा दो बी। अब इस दो को उस तरफ गुणा करेंगे, जेड स्क्वायर बराबर two A X plus A square Y square plus B. ये आंसर आ गया क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। अब लास्ट क्वेश्चन है पंद्रहवा प्रश्न, इससे एक्सरसाइज का और इस चैप्टर का। तो P square plus Q square गुणा एक्स बराबर पी जेड, पी जेड को लेफ्ट में ले जाएंगे तो एफ बराबर P square plus Q square into X minus का पी जेड बराबर जीरो, इसे दे दिया समीकरण नंबर एक। अब इस एफ का पी के सापेक्ष आंशिक अवकल निकालेंगे, क्यू के सापेक्ष आंशिक अवकल निकालेंगे और उसके बाद में del F upon del P में पी की गुणा करेंगे, del F upon del Q में क्यू की गुणा करके इन दोनों को जोड़ देंगे तो ये मान आएगा। उसके बाद del F upon del X का मान निकालेंगे और वाई के सापेक्ष निकालेंगे, जेड के सापेक्ष निकालेंगे। ये छः मान निकालने के बाद डी एक्स बराबर डी वाई बराबर डी जेड बराबर माइनस का डी पी बराबर माइनस का डी क्यू लिख के उसके नीचे ये इन मानों को रखना था फॉर्मूले के अनुसार। लेकिन इसमें हम चौथा और पांचवा पद ही ले रहे हैं क्योंकि यही काम आने वाला है। तो माइनस का डी पी बटा P square plus Q square minus का पी स्क्वायर बराबर माइनस का डी क्यू बटा माइनस का पी क्यू, माइनस का पी क्यू। तो माइनस का डी पी बटा क्यू स्क्वायर बराबर माइनस का डी क्यू बटा माइनस का पी क्यू, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, ए क्यू से ए क्यू कैंसिल हो गया, तो इस माइनस पी को इस तरफ गुणा करा, माइनस का पी डी पी बराबर D Q Q D Q. अब इसे माइनस के पी डी पी को ले जाएंगे राइट हैंड साइड में, तो प्लस का पी डी पी प्लस का क्यू डी क्यू बराबर जीरो आ जाएगा। तो P D P plus Q D Q बराबर जीरो, दोनों तरफ कर दिया समाकलन, तो P square plus Q square बराबर ए स्क्वायर समीकरण नंबर दो। अब समीकरण एक में ये मान रखेंगे P square plus Q square, तो समीकरण एक हमारे पास थी P square plus Q square गुणा एक्स माइनस का पी जेड, तो पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर की जगह वो मान रख देंगे, तो हमारे पास आएगा A square X minus P Z बराबर जीरो, जिससे कि स्मॉल पी का मान ज्ञात कर सकते हैं। स्मॉल पी आएगा ए स्क्वायर गुणा एक्स बटा जेड, ये हो गया समीकरण नंबर तीन। अब तीन का मान वापस दो में रखेंगे क्योंकि क्योंकि क्यू का मान ज्ञात करना है। इस पी के मान को यहाँ पे रखेंगे तो क्यू का मान आ जाएगा, तो क्यू का मान हमारे पास आएगा A bracket Z square minus A square into X square की होल पावर एक बटा दो अपॉन जेड, यानी क्यू का मान हमारे पास आया A root Z square minus A square X square upon Z है। ये होगी समीकरण नंबर चार। अब डी जेड बराबर P D X plus Q D Y में पी और क्यू का मान रख के समाकलन कर देंगे, तो डी जेड बराबर A square X upon Z D X plus A bracket X Z square minus A square X square की whole power one by two upon Z into D Y. अब जेड का दोनों तरफ एलसीएम लेके डी जेड में गुणा करा देंगे तो जेड डी जेड बराबर A square X into D X plus A bracket Z square minus A square into X square की whole power one by two into D Y. अब यहाँ पे जेड डी जेड है और यहाँ पे एक्स डी एक्स है और यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे डी वाई है, तो A square X A square X D X को ले जाएंगे लेफ्ट हैंड में तो माइनस का हो जाएगा। उसके बाद में Z square minus A square into X square की होल पावर वन बाई टू को भी लेफ्ट हैंड साइड के अपॉन में भेज देंगे, तो Z D Z minus A square X D X upon Z square minus A square X square की होल पावर वन बाई टू बराबर ए डी वाई आ गया। दोनों तरफ कर दिया समाकलन, तो हमारे पास आ गया रिजल्ट आ गया root z square minus a square x square बराबर ए वाई प्लस बी। दोनों तरफ कर देंगे स्क्वायर, जेड स्क्वायर बराबर a square x square plus a y plus b का होल स्क्वायर आ जाएगा आंसर क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। तो इस प्रकार से इसमें एक दो क्वेश्चन छोड़े हैं तो वो कर लेना आप लोग, और ये एक्सरसाइज हो गई समाप्त सेकंड ई। और नेक्स्ट लेक्चर में चैप्टर नंबर तीसरे की ओर बढ़ेंगे। तो आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।